गुड इवनिंग मैं Class-12 के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का Vistas का पहला चैप्टर है the third level. आज हम लोग इस चैप्टर के सभी इंपॉर्टेंट short answer type question देखेंगे। इसके साथ साथ UP Board 2022 एवं UP Board 2023 की बोर्ड परीक्षा में जितने भी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे गए थे, आज की इस क्लास में उन सभी क्वेश्चंस को कवर करेंगे। और इस सेशन का हम लोग का इंग्लिश में टारगेट है 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना, इसलिए आपकी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है। जितनी भी इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको यूट्यूब पर दी जा रही हैं, आप सभी क्लासेस को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को आप मिस नहीं करोगे। और अभी तक जितनी भी इंपॉर्टेंट क्लासेस हो चुकी हैं, यदि उनमें से आपकी कोई भी क्लास छूटी हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहां पर आपको इंग्लिश Class-12 इंपॉर्टेंट क्लासेस करके प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और उस प्लेलिस्ट में अब तक जितनी भी क्लासेस चली हुई हैं, सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं, तो जहां से भी आपका छोटा हो आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और जो भी बच्चे अभी तक पेड क्लास में एडमिशन नहीं लिए हुए हैं और यदि आप पेड क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पे कॉल करके पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। बाकी प्यारे पूरा प्रोसेस की पेड क्लास में एडमिशन कैसे लें, फीस स्ट्रक्चर क्या है, क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, इसके बारे में विस्तार से क्लास के अंत में आपको बता दिया जाएगा। अब जल्दी से हम लोग आज की इस क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और Class-12 के सभी प्यारे बच्चों में वीडियो को शेयर कर दें। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए ऊपर आपका लिखा गया है इंपॉर्टेंट short questions, मीन्स इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट short answer type question हैं यहाँ पर भैया नीचे आपका लिखा गया है। तो पहला आपके सामने इंपॉर्टेंट प्रश्न है, means important short answer type question पहला आपके सामने है, what was the third level, means तृतीय तल क्या था। What was means क्या था, the third level मीन्स तृतीय तल, मीन्स तृतीय तल क्या था अर्थात थर्ड लेवल क्या था। तो भैया ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे ये थर्ड लेवल सबवे था ना, मीन्स भूमिगत रास्ता था ना, जो यात्रियों को गैलिसबर्ग इलिनॉइस लेकर के जाता था। अगला प्रश्न इसमें पूछा गया है वेयर वाज इट सिचुएटेड, यह कहां पर स्थित था। तो भैया सिंपल सी बात है, यह ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर स्थित था, न्यूयॉर्क के ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर स्थित था। तो यही आपके दोनों प्रश्न का उत्तर हो गया। और ये प्रश्न प्यारे जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि यही प्रश्न UP Board 2022 के ईजी सेट में पूछा गया था और यही प्रश्न UP Board 2023 के जेडडब्ल्यू और जेडजेड मीन्स दो सेट में पूछा गया था। 2023 की बोर्ड परीक्षा में ये दो दो सेट में प्रश्न पूछा गया था, तो इसलिए ये प्रश्न आपका बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब देखिए हम इस प्रश्न के उत्तर को कैसे लिखे हुए हैं। पहला जो प्रश्न पूछा गया है कि थर्ड लेवल क्या था, इसका उत्तर देखिए लिखे हुए हैं, the third level was the subway, means third level subway था, मीन्स जो है भूमिगत रास्ता था, of of the Grand Central Station, means Grand Central Station पर जो है थर्ड लेवल जो है भूमिगत रास्ता था।
That takes passengers, जो यात्रियों को लेके जाता था, टू गैलिसबर्ग इलिनोइस, जो यात्रियों को गैलिसबर्ग इलिनोइस लेकर के जाता था। तो भैया ये आपके पहले प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया कि थर्ड लेवल क्या था। अब जो आपका दूसरा प्रश्न पूछा गया है, वेयर वाज इट सिचुएटेड, यह कहां पर स्थित था? तो सिंपल सी बात है, ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर स्थित था। उसी चीज को देखिए हमने लिखे हुए हैं, and the third level was situated, और थर्ड लेवल स्थित था at Grand Central Station in New York, New York के ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर ये थर्ड लेवल स्थित था। तो भैया ये आपके पहले प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। उत्तर क्या हो गया एक बार और देख लीजिए, उसके बाद हम लोग दूसरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से, the third level was the subway of the Grand Central Station that takes passengers to Galesburg Illinois, and the third level was situated at Grand Central Station in New York. आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ, देखते हैं दूसरा प्रश्न क्या है। तो यहां पर देखिए आपके सामने दूसरा प्रश्न है, हु वाज साइकोटिस्ट मीन्स मनोचिकित्सक कौन था। हु वाज मीन्स कौन था, साइकोटिस्ट मीन्स हो जाएगा मनोचिकित्सक। तो भैया मनोचिकित्सक कौन था? सैम था ना, सैम विनर जो उसका चार्ली का दोस्त था वही तो मनोचिकित्सक था। आप लिख दोगे कि सैम जो है, अ, साइकोटिस्ट था मीन्स मनोचिकित्सक था। अगला प्रश्न पूछा गया है, व्हाट डिड ही टेल, उसने क्या बताया about the third level means तृतीय तल के बारे में, और उसने तृतीय तल के बारे में क्या बताया। तो भैया सैम के दो विचार थे, एक शुरुआत का विचार उसका था, एक अंतिम का विचार था। शुरुआत का उसका विचार था कि ये कुछ नहीं, थर्ड लेवल कुछ नहीं है, क्योंकि चार्ली परेशान है, इस संसार की प-, समस्याओं से परेशान है, तो इसलिए जो है उसने अपने दिमाग में ऐसा क्रिएशन थर्ड लेवल का बना लिया हुआ है। तो शुरुआत में ये जो है उसके विचार थे, किसके विचार थे? सैम विनर के। और लास्ट में हालांकि बदला हुआ था, और बदला क्या हुआ था, वो गायब ही हो गया था, जो है पत्र के माध्यम से पता चला था कि वह थर्ड लेवल में मीन्स थर्ड लेवल में पहुंच चुका है, तो तो अलग बात है, लेकिन आप शुरुआत की ही बात को लिखोगे। शुरुआत में जो उसके विचार थे थर्ड लेवल के बारे में, वही विचार आप इस प्रश्न के उत्तर में लिखोगे। और ये प्रश्न UP Board 2022 के ईई सेट में पूछा गया प्रश्न है। तो भैया देखिए जो है हमने इस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखे हुए हैं। जो पहला प्रश्न है हुआ साइकोटिस्ट, इसका उत्तर देखिए लिखे हुए हैं, चार्लीज फ्रेंड मीन्स चार्ली का दोस्त, Sam was psychiatrist means Sam psychiatrist था, चार्ली का दोस्त सैम साइकोटिस्ट था। यहाँ पर सैम वीनर, इसका आप पूरा भी नाम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, सैम भी लिख सकते हैं, सैम वीनर पूरा नाम भी लिख सकते हैं। तो आपके पहले प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया कि Charlie's friend Sam was psychiatrist हो गया। आगे बढ़ते हैं दूसरा प्रश्न जो पूछा गया है, what did he tell about the third level, उसने तृतीय तल के बारे में क्या बताया। देखिए हमने उसका उत्तर लिखे हुए हैं, ही जो है आ, क्या उत्तर लिखे हैं, इन स्टार्टिंग में शुरुआत में ही told about the third level, उसने तृतीय तल के बारे में बताया था कि दैट की it was a waking dream wish fulfilment, means यह एक दिवा स्वप्न, दिवा स्वप्न की इच्छा की पूर्ति हो जाना है एंड नथिंग और कुछ नहीं है। मीन्स शुरुआत में उसने बताया था कि यह एक दिवा स्वप्न की पूर्ति हो जाना है और कुछ भी नहीं है। ही आल्सो टोल्ड, उसने यह भी बताया था दैट चार्ली वाज अनहैप्पी, कि चार्ली दुखी था। उसने भी बताया था कि चार्ली दुखी था, इसलिए उसके दिमाग में थर्ड लेवल का क्रिएशन हुआ है। तो भैया ये आपके दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार आप इस प्रश्न का उत्तर और देख लीजिए, उसके बाद हम लोग तीसरे प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से है, Charlie's friend, friend Sam was psychiatrist. In starting he told about the third level that it was a waking dream wish fulfilment and nothing. He also told that Charlie was unhappy. आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ, देखते हैं तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है। तो भैया यहाँ पर देखिए आपके सामने तीसरा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, what did Charlie find, Charlie ने क्या पाया when he entered, जब वह प्रवेश किया टू the third level में तृतीय तल में। मीन्स जब चार्ली तृतीय तल में प्रवेश किया तो वहां पर उसने क्या पाया। तो भैया उसने वहां पर पाया हुआ था कि सभी पुराने जमाने के कपड़े पहने हुए थे, एक पुराना जो है रेल का इंजन उसने देखा था और न्यूज़पेपर वहां पर उसने देखा था जिस पे डेट छपी थी ग्यारह जून अठारह सौ चौरानवे की। ब्रॉस स्पीटन्स देखे थे, मीन्स जो है उसने पीतल के थुकदान देखे हुए थे, फ्लिकरिंग गैस फ्लेम्स देखे थे, ये सारी चीजें वहां पर उसने जो है चार्ली ने देखा हुआ था। इन्हीं सारी चीजों को आपको इस प्रश्न के उत्तर में लिख देने हैं। देखिए हमने इस प्रश्न के उत्तर में लिखे हुए हैं, When Charlie entered to the third level, जब चार्ली थर्ड लेवल में प्रवेश किया, ही सा उसने देखा the people wearing old fashion dress, means लोगों को पुराने जमाने के जो है कपड़े पहने हुए देखा, एंड ओल्ड लोकोमोटिव और एक पुराना रेल इंजन देखा, न्यूज़पेपर और न्यूज़पेपर देखा डेटेड जिस पे तारीख छपी थी जून 11 1894, और जो है एक पत्र देखा जिस पे 11 जून अठारह सौ चौरानवे की डेट छपी हुई थी, और वो जो है आपका न्यूज़पेपर कौन सा था, दी वर्ल्ड न्यूज़पेपर था। ठीक है, आगे देखिए उसने क्या देखा था, ब्रॉस स्पीटन्स मीन्स पीतल के थुकदान उसने देखा था, फ्लिकरिंग गैस फ्लेम्स मीन्स जो है फड़फड़ाती हुई गैस की ज्वाला उसने देखा था, ज्वाला का प्रकाश देखा था, एंड मैनी अदर थिंग्स और बहुत अन्य सारी चीजों को उसने देखा था। तो भैया ये आपका इस तीसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार और आप इस प्रश्न का उत्तर देखिए, उसके बाद चौथे प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ेंगे। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से, when Charlie entered to the third level he saw the people wearing an old fashion dress and old locomotive, locomotive newspaper dated June 11, 1894, brass spittoons, flickering gas flames light and many other things. तो भैया ये आपके तीसरे प्रश्न का उत्तर हो गया। बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की तरफ और एक बार जल्दी से सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर दें और Class-12 के सभी प्यारे बच्चों में वीडियो को शेयर कर दें। और जो भी पेड क्लास के बच्चे हैं अगर यहाँ पर आए हुए हैं तो प्यारे बच्चे ये पेड क्लास में पहले पूरा कराया जा चुका है, सभी प्रश्न कराए जा चुके हैं, तो उन बच्चों को ये रिवीजन केवल हो रहा होगा। ठीक है, तो पेड क्लास वाले बच्चे केवल आप रिवीजन कर लेना, आपको अतिरिक्त कुछ कार्य करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए आपके सामने चौथा प्रश्न है, what happened, क्या घटित हुआ विद चार्ली, चार्ली के साथ, at the ticket window means ticket के खिड़की पर, मीन्स टिकट के खिड़की पर चार्ली के साथ क्या घटित हुआ। तो भैया टिकट खिड़की, टिकट की खिड़कियां पे चार्ली के साथ क्या घटित हुआ था? यही घटित हुआ था ना कि वह टिकट लेने के लिए गया था, गैलिसबर्ग इलिनोइस के लिए टिकट लेने के लिए गया हुआ था, लेकिन उसने आधुनिक मुद्रा वहां पर दे दिया, मीन्स जो वर्तमान मुद्रा चल रही थी उस मुद्रा को उसने दे दिया, लेकिन वहां पर तो एट्टी नाइंटीज़ वर्ल्ड चल रहा था, मीन्स 1890 के आसपास की दुनिया चल रही थी, तो वहां पर पुरानी मुद्रा चल रही थी। तो भैया जो है टिकट काउंटर पे जो बाबू बैठा हुआ था वो धमकी आया जो है कि तुम हमको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हो, ये जो है कौन सी मुद्रा दे रहे हो, ये मुद्रा तो यहाँ चलती नहीं है, मतलब तुम हमको बेवकूफ बना रहे हो, तुमको हम जेल में भिजवा देंगे। तो इस तरह से उसने धमकाया हुआ था, चार्ली को धमकाया हुआ था। तो यही सारी चीजें वहां पर टिकट विंडो पर हुई थी। इन्हीं सारी चीजों को आपको इस प्रश्न के उत्तर में लिख देने हैं। देखिए लिखे हुए हैं, Charlie went to the ticket window, Charlie जो है टिकट विंडो मीन्स टिकट की खिड़की के पास गया, फॉर टू टिकट्स मीन्स दो टिकट के लिए, to Galesburg Illinois means Galesburg Illinois के लिए दो टिकट के लिए चार्ली जो है टिकट विंडो पर गया। और भैया दो टिकट किसके लिए लेना चाहता था? एक जो है अपने लिए और एक अपनी पत्नी लुइसा के लिए जो है वह दो टिकट चाहता था। आगे देखिए, आगे आपका लिखा गया है he paid the currency of the present world, उसने आधुनिक संसार की करेंसी को वहां पर दिया, विच वाज टोटली डिफरेंट, जो पूरी तरह से भिन्न थी, फ्रॉम एट्टी नाइंटीज वर्ल्ड, जो 1890 के संसार से पूरी तरह से भिन्न थी। On seeing the big notes means इन बड़ी बड़ी नोटों को देखने के बाद the clerk got stunned, means जो है वह क्लर्क भौचक्का हो गया, स्टन्ड मीन्स होता है भौचक्का होना, अचंभित हो गया। एंड ही थॉट that, और उसने सोचा कि Charlie was trying to scheme him, means Charlie उससे धोखा देने की कोशिश कर रहा है। सो ही थ्रीटेंड, इसलिए उसने धमकी दिया, टू गेट हिम अरेस्टेड, उसे गिरफ्तार करने की, इसलिए उसे उसने गिरफ्तार करने की धमकी दिया। तो भैया ये आपका जो है हो गया चौथे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया कि टिकट विंडो पर क्या घटित हुआ था चार्ली के साथ। एक बार और आप उत्तर देख लीजिए, उसके बाद हम लोग पांचवें प्रश्न की तरफ आगे बढ़ेंगे। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से, Charlie went to the ticket window for two tickets to Galesburg, Illinois. He paid the currency of the present world, which was totally different from 1890s world.
On seeing the big notes, the clerk got stunned and he thought that Charlie was trying to skin him, so he threatened to get him arrested. तो भैया ये हो गया आपके चौथे प्रश्न का उत्तर। बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की तरफ, देखते हैं पांचवा प्रश्न क्या है। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने पांचवा प्रश्न है, Who was Sam Wiener, means Sam Wiener कौन था। भैया इस प्रश्न का उत्तर तो आपको बताए हुए हैं कि, अ, जो है उसमें पूछा गया था साइकोटिस्ट कौन था, तो भैया सैम वीनर साइकोटिस्ट था। अब उसी चीज को आप उल्टा करके लिख दोगे कि सैम वीनर जो है साइकोटिस्ट था, ठीक है, चार्ली का दोस्त साइकोटिस्ट था। ये हो गया। अगला प्रश्न, वेयर वाज ही डिसअपियर्ड, वह कहाँ गायब हो गया था? वह थर्ड लेवल में प्रवेश कर गया था। संदेह ऐसा चार्ली को संदेह हुआ था कि वह थर्ड लेवल में प्रवेश कर गया था। एंड वाई, और क्यों संदेह हुआ था? संदेह इसलिए हुआ था क्योंकि चार्ली हमेशा उससे थर्ड लेवल के बारे में बात किया करता था। तो ठीक है, ये आपका जो है इस, अ, पांचवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अब देखिए इस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखे हुए हैं। जो आपका पहला प्रश्न है, देखिए पहले प्रश्न का उत्तर लिखे हुए हैं कि सैम वीनर कौन था, इसका उत्तर देखिए लिखे हुए हैं Sam Weiner was a psychiatrist, means Sam Weiner एक मनोचिकित्सक था, साइकोटिस्ट फ्रेंड मनोचिकित्सक दोस्त था of the narrator Charlie, means narrator Charlie का, मीन्स जो है कथाकार चार्ली का जो है एक जो है मनोचिकित्सक दोस्त था। कौन? Sam Weiner. Sam Weiner narrator Charlie का एक मनोचिकित्सक दोस्त था। ये आपके पहले प्रश्न का उत्तर हो गया। कहाँ गायब हो गया, इसका देखिए उत्तर लिखे हुए हैं नोबॉडी न्यू, मीन्स कोई नहीं जानता था, वेयर सैम डिसअपियर्ड, सैम कहाँ गायब हो गया, ठीक है, कोई नहीं जानता था सैम कहाँ गायब हो गया। बट चार्ली सस्पेक्टेड, लेकिन चार्ली को संदेह हुआ that he had gone to Galesburg Illinois, की वह गैलिसबर्ग इलिनॉइस गया हुआ है, बिकॉज क्योंकि Charlie used to tell him about that beautiful place, क्योंकि चार्ली उसे उस सुंदर स्थान के बारे में बताया करता था। तो भैया ये हो जाएगा आपके इस पांचवें प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो जाएगा। एक बार और इस प्रश्न का उत्तर देख लीजिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से हो गया, Sam Weiner was a psychiatrist friend of the narrator Charlie, nobody knew where Sam disappeared, but Charlie suspected that he had gone to Galesburg Illinois because Charlie used to tell him about that beautiful place हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं छठे प्रश्न की तरफ, देखते हैं छठा प्रश्न क्या है। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने छठा प्रश्न है, what did Charlie do, Charlie ने क्या किया टू मेक श्योर, मीन्स अपने आप को निश्चित करने के लिए that he was on the third level, की वह तृतीय तल पर है। मीन्स जो है चार्ली अप-, अपने आप को निश्चित करने के लिए कि वह तृतीय तल पर है, उसने क्या किया। तो भैया न्यूज़पेपर वाले लड़के के पास गया था ना, और वहां पर जो न्यूज़पेपर था दी वर्ल्ड, उस न्यूज़पेपर का, अ, न्यूज़पेपर की तारीख देखा हुआ था ना, और जब तारीख देख लिया तो तारीख से उसे क्लियर हो गया था कि नहीं हम जो है 1890 में हैं, थर्ड लेवल में प्रवेश कर चुके हैं। तो उसी चीज़ को आपको इस प्रश्न के उत्तर में लिख देने हैं। देखिए लिखे हुए हैं।
टू मेक श्योर मीन्स निश्चित करने के लिए that he was on the third level की वह तृतीय तल में था। Charlie walked over to a news boy, Charlie जो है उस न्यूज़ बॉय के पास गया, मीन्स पेपर बेचने वाले लड़के के पास गया, एंड ग्लेंस्ड और ध्यान से देखा at the stack of papers, means जो है पेपर के ढेर को देखा, एट his feet जो उसके पाँव के पास था, उसके पैर के पास था, मीन्स जो उसके पैर के पास पेपर का ढेर था उसने उसे देखा। इट वाज द वर्ल्ड, और यह न्यूज़पेपर कौन सा था, द वर्ल्ड न्यूज़पेपर था। And the World has not been published, और जो है द वर्ल्ड न्यूज़पेपर जो है प्रकाशित नहीं हुआ था फॉर ईयर्स मीन्स वर्षों से। And it was printed June 11 1894, और इस पे तारीख कब की छपी हुई है, 11 जून अठारह सौ चौरानवे की तारीख छपी हुई थी। तो भैया इससे उसने पता चल गया कि वह जो है थर्ड लेवल में प्रवेश कर चुका है। तो ये आपके जो है छठे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार और आप इस प्रश्न का उत्तर देख लीजिए, उसके बाद हम लोग सातवें प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से, to make sure that he was on the third level, Charlie walked over to a news boy and glanced at the stack of papers at his feet. It was the World and the World has not been published for years and it was printed June 11 1894 हो गया। तो भैया ये आपके छठे प्रश्न का उत्तर हो गया। बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की तरफ, देखते हैं सातवां प्रश्न क्या है। और टोटल हमने आठ प्रश्न लिए हुए हैं इस चैप्टर के, टोटल आठ प्रश्न लिए हुए हैं, आठों प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। तो भैया यहाँ पर देखिए आपके सामने सातवां प्रश्न है और इस सातवां प्रश्न तो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप लोग देख सकते हैं ये UP Board 2022 के तीन सेट में पूछा गया था और UP Board 2023 के जेडब्ल्यू सेट में पूछा गया था। तो इसलिए आप इस प्रश्न के महत्व को समझ सकते हैं। प्रश्न आपका क्या है, what did Sam write, Sam ने क्या लिखा इन हिज लेटर, अपने पत्र में, टू चार्ली मीन्स चार्ली को, मीन्स जो है चार्ली को सैम ने अपने पत्र में क्या लिखा। तो भैया यही लिखा हुआ था कि वह थर्ड लेवल पा चुका है, यह बात सही बात है, और वह जो है अपनी पत्नी के साथ तलाश जारी रखे और थर्ड लेवल में आने का प्रयास करे, यही चीज़ उसने लिखा हुआ था ना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने लिखे हुए हैं, यही चीज लिखे हुए हैं। In the letter Sam had informed, उस पत्र में सैम ने जो है सूचना दिया था चार्ली चार्ली को, that he got the third level की वह तृतीय तल पा चुका है, and he was staying there in Galesburg Illinois since last two weeks, और पिछले दो सप्ताह से वह जो है इस गैलिसबर्ग, यहाँ पर गैलिसबर्ग इलिनोइस में रह रहा है। ही आल्सो टोल्ड, उसने यह भी बताया, he also told Charlie and his wife, उसने चार्ली और उसकी पत्नी को कहा, to keep looking for the third level, कि थर्ड लेवल की त-, जो है तलाश क्या करें, जारी रखें। तो भैया ये हो गया आपका इस सातवें प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार और उत्तर देख लीजिए, उसके बाद हम लोग आज की इस क्लास के अंतिम प्रश्न की तरफ आगे बढ़ेंगे। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से, In the letter पत्र में, uh, in the letter Sam had informed Charlie that he got the third level and he was staying there in Galesburg, Illinois since last 2 weeks. He also told Charlie and his wife to keep looking for the third level. आगे बढ़ते हैं हम लोग अंतिम प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं अंतिम प्रश्न क्या है। तो यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपके सामने अंतिम प्रश्न है, why could Charlie never, uh, never again find the third level. Means जो है क्यों चार्ली दोबारा थर्ड लेवल कभी नहीं पा सके। तो भैया इसलिए नहीं पा सके थे क्योंकि उनके जो है दिमाग का हेलुसिनेशन था, मतिभ्रम था, ठीक है, ठीक है। और जो है according to Sam Weiner, Sam Weiner जो शुरुआत में बताया था कि ये संसार से परेशान है तो इसलिए अपने दिमाग में क्रिएशन बना लिया हुआ है, तो इसलिए जो है वह थर्ड लेवल दोबारा नहीं पाया क्योंकि उसके दिमाग का क्रिएशन था। अब उसी चीज़ को आप इस प्रश्न के उत्तर में लिखेंगे और ये प्रश्न UP Board 2023 के जेडीयू सेट में पूछा गया प्रश्न है। देखिए लिखे हुए हैं, Charlie could never again find the third level. Charlie जो है उस तृतीय तल को कभी दोबारा नहीं पाया, because क्योंकि the third level was a medium of escape. Means जो है ये थर्ड लेवल एक बचने का रास्ता था फ्रॉम, uh, फॉर चार्ली, चार्ली के लिए, from the unhappy modern world, means इस दुखी संसार से बचने के लिए एक रास्ता था। That is full of insecurity, और यह दुखी संसार जो है असुरक्षा से भरा हुआ है। फियर मीन्स जो है डर से भरा हुआ, वार मीन्स युद्ध से भरा हुआ, वरी चिंता से भरा हुआ, एंड द लाइक और इसी तरह से भरा हुआ। मीन्स इस जो है इस दुख भरे संसार जो इतनी सारी चीज़ों से भरा हुआ है, इस संसार से बचने का एक माध्यम था, एक रास्ता था, रास्ता था, रास्ता था चार्ली के लिए थर्ड लेवल। इसलिए जो है वह उस जो है थर्ड लेवल को कभी पाया नहीं क्योंकि एक तरह से उसके दिमाग का क्रिएशन था, ठीक है, हेलुसिनेशन था, ठीक है। तो ये आपके जो है आठवें प्रश्न का उत्तर हो गया। एक बार और इस प्रश्न का उत्तर देख लीजिए, उसके बाद हम लोग क्लास की समाप्ति करें। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से, Charlie could never again find the third level because the third level was a medium of escape for Charlie from the unhappy modern world that is full of insecurity, fear, war, worry and the like हो जाएगा। तो भैया ये आपका इस प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। और ये प्रश्न आपका UP Board 2023 के जेडीयू सेट में पूछा गया था। और हमने इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन थे सभी इंपॉर्टेंट शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को बता दिए हुए हैं। उम्मीद करते हैं आपको सभी प्रश्न अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे, कहीं पर कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी। तो अब भैया एक बार आपको बता देते हैं कि पेड क्लास में आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी और पेड क्लास की एडमिशन प्रक्रिया क्या है। और जो भी बच्चे एडमिशन ले सकते हैं बिल्कुल प्यारे बच्चे आप निसंकोच एडमिशन लेना, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाती हैं। एक बार यहाँ पर देख लीजिए, आपका लिखा गया है paid classes facilities, means paid class में आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो पेड क्लास में आपका इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, मीन्स लिटरेचर प्लस ग्रामर पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा। आपको जो है सभी क्लास का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। डेली आपकी डाउट्स क्लासेस एक घंटे की होती हैं। टेस्ट आपका वीकली और मंथली होता है और मंथली वाले टेस्ट के साथ आपको प्राइस देखने को मिलता है।
ऑल सीरीज प्रैक्टिस कराया जाता है। मीन्स एग्जाम के पहले जितनी भी सीरीज मार्केट में आ जाएंगी उन सभी सीरीज का प्रैक्टिस कराया जाएगा, मॉडल पेपर कराया जाएगा, रिवीजन सीरीज, फटाफट रिवीजन सीरीज, अंतिम प्रहार श्रृंखला, ये सारी चीज़ें आपको पेड क्लास में देखने को मिलेंगी। और इस पेड क्लास का टारगेट है आपको इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स के लिए पूरी तरह से तैयार करना। और फीस प्यार से केवल चार सौ निन्यानवे रुपये फीस है और ये पूरे सेशन की है जब तक आपकी फाइनल बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाती है। और आप पेमेंट कैसे करेंगे, आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करने हैं अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं। या फिर आपको यहाँ पर एक बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का भी प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हैं। या फिर आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है, उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर पेमेंट के स्क्रीनशॉट को व्हाट्सअप कर देने हैं। व्हाट्सअप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने होंगे। फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर ही पेड क्लास में ऐड कर दिया जाएगा। बाकी प्यारे अगर पेमेंट की रिकॉर्डिंग या फिर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आ रही हो तो आप इसी नंबर पर चौबीसों घंटा कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, आपकी कॉल और व्हाट्सअप का रिप्लाई किया जाएगा। तो भैया ये पूरा एडमिशन प्रोसेस हो गया। उम्मीद करते हैं सभी प्यारे बच्चों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, कोई दुविधा कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। और जो भी बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं चार सौ निन्यानवे रुपये, बिल्कुल आप निसंकोच एडमिशन लेना, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें प्यारे बच्चे आपको जो है बेहतरीन ढंग से दी जा रही हैं ताकि आपके बोर्ड परीक्षा में hundred out hundred out of hundred marks English में आ सकें। तो भैया अब यहीं पर क्लास की समाप्ति करते हैं। एक बार सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर दें और जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और Class-12 के सभी प्यारे बच्चों में वीडियो को शेयर कर दें। और कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करेंगे। इतना काम करिए कि काम भी आपका काम देख कर देख कर थक जाए। इसलिए प्यारे बच्चे आपको अपने काम से दूर नहीं भागना है और आपका काम क्या है, आपको पढ़ाई करना है, ठीक है। और जो है बेहतरीन ढंग से पढ़ाई किए रहोगे तभी आपका बोर्ड परीक्षा का पेपर बेहतरीन ढंग से जाएगा। और भैया पेपर बेहतरीन ढंग से जाएगा तभी आपका रिजल्ट बेहतरीन आएगा। तो उम्मीद करते हैं सभी प्यारे बच्चे हमारा जो है हमारे सभी प्यारे बच्चे जो है बेहतरीन ढंग से मेहनत कर रहे होंगे। इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अन्य किसी इंपॉर्टेंट क्लास के साथ मिलते हैं। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।